हाव डू फीक्स सैमसंग नॉट सेवन इस्क्रीन फ्लिकरिंग प्रॉब्लम नमस्कार डोस्तो स्वागर आप सभी का तिकराच यूटुब चैनल पर तो दोस्तो आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताओंगा कि केसे आप जो है स्क्रीन फ्लिकरिंग प्रॉब्लम सॉलras meant कर सकते है यहापे दोस्तो आपने कई नोटिस क्या होगा आपके डिवास में कभी कबार इस था शरी प्रम्रेटर के वज़े से कुछ भी प्रॉबलम हो रहा है तो भी दोस्तों स्क्रीन फ्लिकर करऊधे अभी दोस्तों यहां पर सफ़विए नहीं हाँब हाड़र में इस्टेट है टाफिछ स्कृनी करते हैं ठीक है डीसमेल् डिस्प्ले में प्रॉबलम है या फिक अब डिस्प्ले क्रेक हुआ है तो उस समपे दोस्तों आपको स्क्रीन फ्लीकर करते हुए नजर आ जाएगा तो दोस्तों स्क्रीन फ्लीकर करने का रिजन्स यही कुछ यहाँ पर जाने को मिल जाते हैं ठीक है तो अगर आपके स्क्रीन भी फ्लीकर करें तो आप इस वीडियो को अंतक जरूर देखें मैं आपको कुछ सॉलीशन बताऊंगा जो कि आपको फॉलो करना है उसके बाद दोस्तों देखेगा आपका जो प्रॉब्लम में किस तरीके से फिक्स हो जाते हैं ठीक है अगर स से मैं सॉलीशन बता दूंगा क्या करना चाहिए तो आप उस जिसको फॉलो कीजेगा ठीक है वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि आए तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकॉन को क्लिक करें और अगर आप ऑनलाइन पेसा कामा आना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा किसी प्रॉब्लिम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्वीटर पर फॉलो करके मेसेज कर सकते हैं चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं तो सबसे पहले चीज़ दोस्तों यहां पर स्क्रीन फ्ल जा हुआ है ठीके तो उसके दोस्तों अब स्सिम्प्री सेटिंग पर जा सकते हैं फाइल मेनजर पर जा सकते हैं चक कर सकते हैं आपका स्टौरिज फूल है या फिर खाली है तो कई आपको किया करना है कि 這麼 feels वगरा रेते जो कैस रहते हैं mobile का उनको डिलेट करने और nied चीजों को डिलेट कर दें ठीक है तो इस तरीके से आपको सबसे पहला सोलिशन फोलो करना है एटलीस 40% 30% आपका स्टोरेज इस्पेस खाली होना चाहिए ठीक है उसके बाद दोस्तो आपके जो मॉबाइल है उसमें जो भी अप्लिकेशन से उसको अपडेट करकी यूज करें कम अप्लिकेशन होगा अच्छा रहेगा उसको अपडेट करके आप यूज कर सकते ठीक है तो अपडेट वर्जन का अप्लिकेशन वगरा यूज कीजिए सारी साथ दोस्तों आपके जो मॉबाइल सोफिर है वो भी अपडेट होना चाहिए ठीक है मॉबाइल सोफिर में जा जाएगा ठीक है तो इसक्रीन फ्लीकर का प्रोल्म दूस्तों कुछ इस तरीके से आप सॉल्व कर सकते अगर सोफिर के रिलेटेट कुछ भी एश्यू है अगर अपडेट करने के बाद फिक्स हो जाता है ठीक है अगर नहीं हो रहा है तो दोस्तों यहां पे आपको क्या करन सेटिंग पर जाना है स्क्रॉल डाउन करना है जेनरल मेनेश्मेंट पर जाके रिसेट ऑप्शन सेलेक्ट करने और उसके बार फेक्ट्यूरी डेटा रिसेट करने के बाद दोस्तों चेक करके देखें आपका इस्क्रीन फ्लिकर इशू फिक्स हो जाएगा वाई इनी चांस अ या फिर किसी भी तरह का इशू हो सकते हाडवेर के रिलेटेट तो उसके वज़त से इशू होते हैं कई बार दोस्तों स्क्रीन फ्लिकर उसी वज़त से भी करते हैं तो आपको क्या करना है कोई भी सर्वेस इंतर पर जाना है अगर फोन अभी वेरेंटी पे तो फ्री में भ अगर काम नहीं बना तो आपको हाडवेर ली फिक्स करना पड़ेगा यह प्रॉब्लम को ठीक है तो यह सारे चाहिए आप फोलो कर सकते हैं तो इस वीडियो के अंदर पर दोस्तों मैंने सोफ़वेर के रिलेटेड आपको सॉलूशन दिया है अगर कुछ भी प्रॉब्लम स आपको क्या करना है अगर हाडवेर के वज़े से हो रहा है तो आपको क्या करना है ठीक है उमीद करते हैं आपको यह वीडियो बसना होगा तेंक्स वर वाचिंग